King of the week का नाम आ गया है। लास्ट वीक बॉस मीटर में प्रियंका का नाम था, उससे पहले एमसी Stan का नाम था। इस हफ्ते किसका नाम है आइए जानते हैं मेरे साथ यानी एडमा के साथ, ओनली ऑन Telly Khazana. अब मेरा पहला नाम बताने से पहले तो ये क्वेश्चन है कि ये किंग ऑफ the week बनते कैसे हैं? मतलब लोग अगर इनको वोट कर रही है तो किस क्राइटेरिया से वोट कर रही है? इसलिए कर रही है क्योंकि इनका बाहर का कंट्रीब्यूशन बहुत रहा है, घर में भले ही ना रहा हो, या फिर इसलिए वोट कर रही है कि घर में इनका कंट्रीब्यूशन बहुत ज्यादा है। अब किंग ऑफ the week बने हैं MC Stan. जी हाँ, MC Stan जिनकी वोटिंग बहुत ही तेजी से आती है, बहुत ही अच्छी आती है, जस्ट लाइक सुम्बुल। और अब ये बन गए हैं किंग ऑफ the week भी। अब ये कैसे बने हैं इसका आइडिया तो दोस्तों आपको ज्यादा होगा क्योंकि आप लोग वोट कर रहे हो, लेकिन इनका जो कंट्रीब्यूशन है वो मुझे बहुत ही ज्यादा कम लगता है एज कंपेयर टू जितने भी और सदस्य हैं घर पे। ये बात एकदम सही है कि MC Stan बहुत ही रियल पर्सनालिटी है, वो ऐसे ही हैं, वो कम बोलना पसंद करते हैं, दो शब्दों में अपनी बातें खत्म कर देते हैं, लड़ाई झगड़े में ज्यादा इन्वॉल्व होने से बचते हैं, उनको मजा नहीं आती ज्यादा लड़ाई झगड़े में, और ज्यादा लड़ाई झगड़े में कुछ ऊटपटांग बातें भी बोल जाते हैं जिससे गिल्टी फील करते हैं, तो अब बहुत ही ज्यादा सेपरेट रहते हैं। लेकिन इस हफ्ते MC Stan में कुछ अलग सी एनर्जीज दिखाई दी, जहाँ उनकी माँ आई, उन्होंने अपनी माँ से बहुत अच्छे से बातचीत करी, माँ ने बुबा के बारे में भी पूछा, माँ उनकी माँ ने अर्चना को गलत बताया, ये भी बोला कि वो भी गलत था, MC Stan भी गलत था, लेकिन अर्चना को भी गलत बोला। इस इस तरीके की चीजें हुई। इसके अलावा MC Stan जिस तरीके से साजिद सर से कनेक्टेड है, अपने वो उनसे कनेक्टेड है, अब्दू से कनेक्टेड है, वो एक इमोशन भी हमें देखने को मिला और हमने MC Stan को एक्चुअली में रोते हुए देखा। शायद वो जनता को एक बहुत ही ज्यादा रियल पर्सनालिटी की तरह दिखाई दी है बाहर, जिसकी वजह से जनता उनको बहुत प्यार दे रही है। और न्यू ईयर जब से चालू हुआ है तब से MC Stan का ग्राफ बढ़ गया है, उनका स्क्रीन टाइम भी बढ़ गया है, वो बोलते हुए भी दिखते हैं। शालीन को कभी कभी जब शालीन उनसे बातचीत करते हैं तो शालीन को समझाते हुए भी दिखते हैं कि शालीन अभी उसको छोड़ दो या अभी शालीन टीना से बात ना करे ये। लेकिन अभी कल के एपिसोड में या फिर परसों के एपिसोड में वीकेंड के वार पे एक ऐसा इंसिडेंट हुआ जो बहुत ही अजीब था, जहाँ पे MC Stan ने बोला कि अर्चना उनसे इसलिए बात करती है क्योंकि MC Stan के बहुत सारे फैंस हैं, लेकिन ऐसा अर्चना कभी हमें दिखती हुई करती हुई नहीं दिखी है, बल्कि अर्चना लड़ाई करती है। तो अगर अर्चना लड़ाई कर रही है MC Stan से, that means कि M C Stan के फैन से उसे डर लगना चाहिए इन that case, अगर वो नॉमिनेट हो जाती है तो एमसी Stan के फैन से उसे डर लगना चाहिए। लेकिन एमसी Stan ने शायद उसको गलत तरीके से देखा है, गलत तरीके से समझा है, इसकी वजह से उन्होंने इतनी बड़ी स्टेटमेंट कही है। वरना बल्कि वो पहले उन्होंने टीना से बोला था कि तुम्हें पता है मेरे फैंस कितने हैं, इसकी वजह से तुम मुझसे बात करती हो। तो these are the things. अब आगे की खबरों के लिए देखते रहिए Telly Khazana. अगर अभी तक आपने Telly Khazana को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत करिए। Thank you.